The etarnals अब रिलीज हो चुकी है और इस मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के नए एंट्री के साथ आए हुए हैं कई नए कॉस्मिक लोज। लेकिन इस फिल्म के सबसे इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट में से एक है जो कि celestials के नाम से जाने जाते हैं। celestials एक insanely powerful race of cosmic beings है जो कि mcu में रीइंट्रोड्यूस्ड है। इस वीडियो में हम celestials के बारे में डिस्कस करेंगे mcu के अंदर, लेकिन याद रखें कि हम कॉमिक्स में उनके काउंटरपार्ट्स के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन उन्हें ज़रूरत पड़ने पर मेंशन कर सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ mcu के celestials के बारे में बात की जाएगी। The etarnals फिल्म ने एक कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया है कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर सारे जीवन एक अन्य ग्रह से आए हैं जो कि celestials नाम के एक प्रकार के प्रजाति होते हैं। celestials हमारे जानकारी के मुताबिक mcu के सबसे पुराने प्रजाति है। इनसे पहले के क्रिएशन के समय से और पहले के सिक्स सिंगुलैरिटीज जो बाद में इन्फिनिटी स्टोन्स के रूप में जाने गए, celestials मौजूद थे। प्राइम सेलेस्टियल ओरिशम ने पहला सूरज बनाया और यूनिवर्स में प्रकाश दिया। और ज्यादातर ओरिशम का काम है यूनिवर्स के नए सेलेस्टियल बीइंग्स के जन्म में मदद करना, जो फिर से यूनिवर्स में नए जीवन की उत्पत्ति लाएंगे। celestials के कारण हाई यूनिवर्स के सभी जीव उत्पन्न हुए हैं, ये etarnals फिल्म में बताया गया है। celestials mcu में सबसे प्राचीन और शक्तिशाली जाति है। उनके बनने से पहले यूनिवर्स और इन्फिनिटी स्टोन्स के बारे में कोई ज्ञान नहीं था। प्राइम सेलेस्टियल ओरिशम ने पहला सुन बनाया और यूनिवर्स में रोशनी दी। ओरिशम के प्रधान काम में एक नए सेलेस्टियल के जन्म में सहयोग करना है, जिसके कारण नए जीव और नए जगत उत्पन्न होते हैं। इसके लिए हर एक लाखों वर्ष में नए celestials जन्म लेने होते हैं। ओरिशम एक जीवित प्लैनेट में सेलेस्टियल सीड ऑफ लाइफ लगाता है, जैसा कि धरती पर टियामैट का था। सेलेस्टियल की उत्पत्ति के लिए प्लैनेट के कोर में सेलेस्टियल लाया जाता है और उनका भोजन जीवित और बुद्धिमान जीवों के ऊर्जा से होता है। कितनी मात्रा में जीव की जरूरत होती है, इसकी जानकारी स्पीशीज के आधार पर होती है। हम जानते हैं कि इन्फिनिटी वॉर के बाद जब सभी मानव पुनः जन्म लेते हैं, तब धरती पर टियामैट के जन्म के लिए जरूरी ऊर्जा उपलब्ध थी। अरिशम ने इस प्रक्रिया में मदद के लिए दो प्रकार के प्राणी बनाए थे। पहले तो डेवियंस, जो जवाबदेह जीव जिनके माध्यम से जवाबदेह जीवों का विनाश किया जाता है ताकि जीवन अच्छे से विकसित हो सके। हालांकि समय के साथ डेवियंस खुद शिकार बन गए और अरिशम को और एक प्रकार के प्राणी etarnals बनाने के लिए मजबूर किया, जिन्होंने डेवियंस को समाप्त करने के लिए काम किया। etarnals एक सिंथेटिक प्रकृति के प्राणी थे जिनका मुख्य काम जीवन को डेवियंस से बचाना और पर्याप्त विकसित होने में मदद करना था। सेलेस्टियल के सारे गुणों की पूर्ण गति अभी तक ज्ञात नहीं है, लेकिन हमने उनके पास एक ऐसा शक्तिशाली प्रभुत्व देखा है जिसमें वो कॉस्मिक ऊर्जा को मैनिपुलेट करके जीवन को जन्म देते हैं और वास्तु को पैदा करते हैं। हमने देखा है कि सेलेस्टियल सितारों और पूरे गैलेक्सी को कुछ भी ना होने से भी पैदा कर सकते हैं। इसके अलावा हमें ये भी पता है कि वो दूरियों को तुरंत पार करने में भी सक्षम है, जैसे टेलीपोर्टेशन के द्वारा। एक और सेलेस्टियल जिसे हम काफी हद तक जानते हैं वो है ईगो जीवित ग्रह। वो mcu के अंदर एक अजीब सा सेलेस्टियल है क्योंकि वो अपने तरीके से एक रेनेगेड है। ईगो कहते हैं कि सबसे पहली याद जो उन्हें है वो है आउटर स्पेस के वॉइड में बिल्कुल अकेला तैरना। ये नहीं पता कि क्या यही उनका उदय हो सकता है या फिर उन्हें अलग तरीके से बनाया गया होगा। दूसरे celestials के मुकाबले उनके बहुत बड़े उम्र होने के बावजूद ईगो को ये हो सकता है कि उन्हें नए सेलेस्टियल लाइफ को उत्पादित करने के तरीके की खोज में एक प्रयास के परिणाम में पैदा किया गया हो, तभी तक कि जब ओरिशम उनके वर्तमान मेथडोलॉजी को लागू करने के लिए आए, या फिर ईगो और अरिशम दोनों एक साथ उत्पन्न हुए हो और वो दोनों समान उम्र के होंगे। ये सब अभी तक नहीं पता है। लाखों साल तक अर्धनिर्वाचन में बहने के बाद ईगो ने अपनी चेतना के चरण और एक दुनिया का निर्माण शुरू किया और खुद के लिए एक जीवाश्मी रूप में जन्म लिया जिसका शरीर उनके गृह से बाहर निकलकर दूसरे जगहों पे जा सकता था जहां जीवन मिलता था, लेकिन शरीर को पुनः गृह के अंदर जाना पड़ता था जहां उसका पुनः आधार हो सकता था। और जब ईगो जीवन खोजते खोजते थक चुका और उन्हें मिला जीवन उन्हें प्रभावित नहीं कर पाया, तो ईगो ने अपनी खुद की महत्वाकांक्षा को पूरी करने का निर्णय लिया। विस्तार। ईगो ने जीवित जीवों वाले विभिन्न दुनियों में अपने आप को विस्तृत किया और उसने उन दुनियों को अपने लिए परिवर्तित कर दिया। लेकिन ईगो अकेला इतना ताकतवर नहीं था कि ये सब खुद कर सके, उसके लिए दूसरे celestials की ताकत की आवश्यकता थी। ईगो ने विभिन्न दुनियों में भिन्न-भिन्न जीवों के साथ जोड़ना प्रयास किया, लेकिन ये सभी प्रयास नाकाम रहे। अंतरिक्ष के विभिन्न भागों में इस प्रकार की दुर्लभ जीव मिलना बहुत मुश्किल होता था। फिर एक दिन उसको पता चला कि उसके पुत्र पीटर क्विल उसकी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने में सक्षम है।